सब्सक्राइब करें हमारे योट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकम डबाना ना भूले प्रहु का नाम, प्रहु का रूप, प्रहु की लिला, प्रहु का धाव इन चारों से मन लगा रहे, चारों का एक ही फल है यह तो साधक प्रहु के नाम में ऐसा लग जाए कि भजन कर तो ऐसा कर भजन करने की हद कर दे भजन के बल से यमराज का खाता भी रद कर दे, ऐसा भजन हो, केवल नाम से ही अंतकर में रूप प्रगट हो जाता है और कोई भी साधना करने के अवर्शक्तन केवल नाम जप बस मन से करो, बे मन से करो, स्रद्धा से करो, अवहेलना से करो, चलते फिरते करो, बैठ के करो, किरतन करते करो, जोर से बोलो, चैह धीरे, चैह मान सिक, चैह उपांसू, चैह बैखरी, वाचिक जब गुप्त रूप से करो चाहे प्रगट रूप से करो माला से करो चाहे करमाला से करो चाहे काउंटर से करो चाहे नाच नाच के करो हरमोनियम से करो समुह में करो चाहे एकांत में बैठके करो काम करते करो चाहे काम को छोड़कर एकांत ध्यान पूर्व करो कैसी भी नाम से हमारी वानी जुड़ी रहे बस इतने से ही वो सब प्राप्त हो जाएगा जो अन्य अन्य साद्मों से भी प्राप्त होता है वो सब एक मात्र नाम जब से प्राप्त होता है बस थोड़ा सा परहेज करना है वो ये की अपराध न करें दस नाम अपराधों से बचें 32 सेवा अपराधों से बचें इन अपराधों से बच करकें सबी में प्रहू हैं इसलिए किसी का भी तिर्शकार न हो जाए हमारे द्वारा मन करम बच्चों से किसी का बूरा न हो जाए बस ये थोड़ा परहिज रखा अर्थाद पापों से बच करके घर ग्रियस्थी के कर्टब्यों का पालन करते वे प्रभू की प्रसनता के निमित प्रभू के अनंता अनंत नामों में किसी भी नाम का जाब बैक्ति को भव से उस पार पहुचा देता है प्रभू प्रेम पदारत सर्वापरी जो वस्तु है सबसे उची प्रेम सगाई कि उन नाम जबसे हमारा भगवान से सम्मंध जुड़ जाएगा ये नाम करेगा क्या पहले रूप को प्रगट करेगा प्रभू के रूप को ये प्रगट करेगा फिर ये नाम लिला को प्रगट करेगा फिर हम द्रश्टा बनकर के अपने अंता कड़ में प्रभू के लिलाओं के दर्शन करेगा फिर नाम जब की कृपा से किल हम दरश्टा बनके नहीं बलकि उन लिलाओं में स्यों भी सम्मलित हो जाएगे अर्था धाम का प्रगट्ट हो जाएगा मेरा तन और मन बन गया ब्रिंदावन दिल के आसन पर बैठे हैं राधर रमर हमारा अंते करन प्रहु का धाम बन जाएगा किल नाम नानक नाम जहाज है चड़े सु उत्रे पाबा नाम प्रहु का क्या है जहाज है जो भव सागर के उस पार हमको ले जाएगा और नाम कल्प व्रिक्ष है जो भी हम नाम से चाहेंगे सो नाम हमको देगा धर्म चाहिए, अर्थ चाहिए, काम चाहिए, मुक्ष चाहिए और इन सब से आगे पंचम पुरसार्त भगवत प्रेम चाहिए जो भी चहत धिर्दय में होगी नाम जापके ये नाम वही काम करने लग जाएगा नाम की अनर्जी, नाम की पावर वही पर प्रवाईत होने लगेगी कहां जो चहा धिर्दय में होगी इसलिए कहां कि यदि निश्काम भाव हो तो नाम का पूरा लाब हम ले सकते हैं क्योंकि कामना संसार की रहेगी तो नाम हमारा संसार की कामनों की पूर्टी में उसकी पावर अनर्जी खर्च हो जाएगी दुरू भक्त ने भी नाम जब किया ओम नमों भगवते वासुदेवाय प्रहलाद ने भी नाम जब किर्टन किया नार्ण नाम का प्रहलाद निश्काम थे दुरू भक्त में कामना थी भजन दोनों ने बरावर किया विश्वास सर्धा दोनों में बरावर आयू दोनों की बरावर दोनों ही निश्पाप थे लेकिन अंतर पड़ गया प्राप्ति में नाम ने क्या किया प्रहलाद के साथ प्रहलाद को भगवान की गोद में बेठा लिया नर्सिंग भगवान ने प्रगट होकर कि प्रहलाद को अपनी गोद में बिठा लिया प्यार किया उनको चूमने लगे प्यार करने लगे भगवत प्रेम प्राप्त हो गया के उन नाम जब किया प्रहलाद कोई बन में नहीं गया तपस्या करने भगव प्रहलाद ने कोई विशेस अलग से कोई साद्म नहीं किया प्रहलाद ने कोई ध्यान योग नहीं किया केवल नाम जब किया अप्रादों से बचे और नाम जब करकर पीता के प्रतिवी कूभाव नहीं आया पीता हत्यारे थे प्रहलाद को मारना चाहते थे हत्यारे पिता के प्रतिवी मन में कुभाव नहीं आया ये भी मेरे प्रभू के रूप है जो भी कुछ हो रहा है मेरे प्रभू का खेल चल रहा है अगनी में जोगा गया प्रार्थना भी नहीं की प्रभू मुझ को बचा लो क्यूं करूं कामना वही तो हो रहा है जो वो चाह रहा है और मेरे मंगल के लिए हो रहा है फिप्रार्थना का स्थान का है कामना कहा है ना जीने की कामना ना मरने का भै निश्का उतनी लगन से भजन किया जितनी लगन से दुरू ने किया उतनी लगन से प्रहलाद ने किया लेकिन नाम ने प्रहलाद को क्या दिया भगवान की गोध और दुरू को क्या दिया पीता की गोध राज भगवान नारे ने प्रगट हुए लेकिन दुरू को गोध में नहीं बिठाया क्योंकि कामना है संसार की तो मैं तो गोद में बाद में बीठाओंगा, पहले तू बाप की गोद में बैठ ले, पहले तू राज सिंगासन पर बैठ ले, तो देखो इनाम ने काम किया, दुरू ने भी नाम जपा, प्रहलाद ने भी नाम जपा, दोनों की रिती, दोनों में पूर्ण सरधा, पूर्ण इसलिए कहा कि भजण में यदी हमारे छेव विशेश्ता आजाए broadcasting कि आदर पुर्वक यदिये विशेश्ता नाम्जबत में आजाए तो नाम जबत की पूरी एनरजी कहां खर्चोगी नाम का जो पूर महात्म है नाम की जो पूर महीमा है नाम की जो पूरी पावर है नाम कहां तक साधा को ले जा सकता है ये पूरी पावर नाम अपनी प्रगड कर देता है लेकिन हम नाम को स्वतंत्र कहां रहने देते हैं नाम को बंदन में डा क्या ये काम होना चाहिए मेरा ये काम होना चाहिए मेरी ये काम ना पूरती होनी चाहिए ऐसा होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए बस ये होना चाहिए ये नहीं होना चाहिए इसी में हमने काम को नाम को यही काम दिया है बस नाम किदर खर्च हो गया पूरी पावर नाम बिठाना आया था या भगवान को तुम्हारी को दिमें बिठाना आया था लेकि तु तू मुझे को मुझे संसार का kाम ले रहे हूँ नाम को स्वतंतर छोड़ दो नाम कब स्वतंतर होगा जब हम निश्काम हों भजन करो और भजन को कह दो तुम वो कर जो कर सकते हो जो तुमारी इच्छा पिर देखना नाम क्या करेगा हम भगवान को भी बंधन में डाल देते हैं साधना को भी बंधन में डाल देते हैं भगवान को भी कहते हैं प्रभु ऐसा कर दो ऐसा मत करो नाम जब को भी कहते हैं साथना को भी कहते हैं ऐसा हो जाए ऐसा ना हो आच्छा ये बताओ हम जादा बड़ी बुद्धी माना कि भगवान जादा बड़ी बुद्धी माना भगवान है तो फिर भगवान की होने दो ना अपनी बुद्धी काहे को लगा रहे हैं भजन करो बस और देखो फिर भजन क् करेगा और नाम की पूरी पावर जानते हो क्या है नाम का पूर्ण प्रभाव नाम का पूर्ण महात्म क्या है नाम ही भगवान है यही नाम की पूर्ण महिमा है नाम और नामी में कोई भेद नहीं है श्यम स्रीक्रिष्ण ही स्रीक्रिष्ण नाम है श्यम राम ही राम नाम है नाम में नामी में कोई भेद नहीं नाम सच्चिदानंद घन है, भगवान भी सच्चिदानंद घन है, सच्चिदानंद रूपा है, विसोत पत्या दिहेत्वे, भगवान क्या है, सत है, चित है, आनंद स्वरूप है, मीठा खाने के बाद मीठे को कहना पड़ता भई मेरा मूँ मीठा कर दो मेरी जिब्या को मीठा कर दो कहना पड़ता है कामना करनी पड़ेगी मीठा खाते समय मीठे को कहना पड़ेगा कामना करनी पड़ेगी request करनी पड़ेगी प्रार्थन करनी पड़ेगी कि मुझको मिठा कर दो मेरी जीब को मिठा कर दो नहीं कहना पड़ता क्यों? क्योंकि मिठे की मिस्री की जो महीमा है वो यही है क्यों तुमको मुँ मिठा कर देगी लेकिन हम मिस्री के साथ यदि नीम के पत्ते भी खाने लग जाएं अर्थात नाम जब के साथ पाप भी करने लग जाएं कड़वे करम भी करने लग जाएं फिर नाम अपनी मिठास नहीं देगा नाम की मिठास, मिस्री की मिठास को किस ले रोका तो नीम के पत्तों ने रोक दिया मिस्जे के साथ में नीम के पत्ते भी चबा दिये तो मिस्जी मुँ मिठा नहीं कर पाई उनकी महिमा को नीम के पत्तों ने रोक दिया इसी प्रकार हमारी संसार की कामना है यह कड़वी है संसार की कामना, संसार की च्छय कड़वाट है ये विश है ये विश है नहीं ये विश है और नाम क्या ये अम्रित है नाम अम्रित है और विश है विश है तो नाम जब करके हम क्या काम ले रहे हैं नाम जब से हम काम ले रहे हैं अपने विशों की पूरती नाम जब करने के बाद भी दुबारा से जनम लेना पड़ेगा यदिस संसार की कामना रह गई चित में मरने से पहले मन मर जाना चाहिए मरने से पहले कामनाए मर जानी चाहिए और मरने की तारीक समय कोई निश्चित निश्लिए मन मार लो समझा लो झाल